नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राकेश और आप देख रहे हैं go to online. तो आज से कुछ साल पहले लोगों के साथ में जो ONLINE फ्रॉड होता था, लोगों के साथ में जो ONLINE ठगी होती थी, वो एटीएम कार्ड के ज़रिए होती थी। यानी फ्रॉड लोग किसी भी बहाने आपसे एटीएम नंबर पूछ लेते थे, इसके बाद में ओटीपी पूछ लेते थे और आपका खाता साफ़ कर देते थे। लेकिन धीरे-धीरे लोगों को पता चल गया कि एटीएम नंबर किसी के साथ में शेयर नहीं करना चाहिए और ना ही ओटीपी किसी के साथ में शेयर करना चाहिए। तो ऐसे में फ्रॉड लोगों ने एक नया तरीका अपनाया UPI का। अब फ्रॉड लोग जो है UPI के ज़रिए लोगों को ठगते हैं और UPI के ज़रिए फ्रॉड लोगों को ना तो ओटीपी की ज़रूरत पड़ती है और ना ही कार्ड नंबर की ज़रूरत पड़ती है। तो ऐसे में बात करते हैं कि हम UPI फ्रॉड से कैसे बच सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना है, अपनी upi service को ब्लॉक करके रखना होगा। ब्लॉक करने के बाद में आप जो है किसी भी UPI app से transaction नहीं कर सकते, ना ही Google पे, फ़ोनपे, Paytm, Amazon पे, जितने UPI app हैं वो सारे UPI app के जो transaction है वो ब्लॉक हो जाएंगे। ऐसा नहीं है कि आपने अगर upi service को ब्लॉक कर दिया तो आप उसको unblock नहीं कर सकते। अगर आपको ज़रूरत पड़ती है तो आप उसको unblock कर दीजिए और ज़रूरत पड़ने के बाद में फिर से उसको ब्लॉक कर दीजिए। उससे क्या होगा कि आपका जो पैसा है वो सुरक्षित रहेगा, कोई भी फ्रॉड UPI के ज़रिए आपका पैसा नहीं चुरा सकता। तो पिछले video में मैंने बताया था कि एसबीआई की जो upi service है उसको कैसे ब्लॉक करते हैं और कैसे unblock करते हैं। आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा कि Punjab National Bank की upi service को कैसे ब्लॉक करते हैं और कैसे unblock करते हैं। तो upi service को block unblock करने के लिए मैं आपको ले चलता हूं मोबाइल की स्क्रीन पर। तो देखिए, मैं आ चुका हूं मोबाइल की स्क्रीन पर। PNB upi service को ब्लॉक करने के लिए आपको PNB one app open करना है। अगर आपके मोबाइल में PNB one app नहीं है तो आप इसको प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए और अपना एटीएम डिटेल दे करके या फिर आधार डिटेल दे करके एम पिन और टी पिन बना लीजिए। तो मैं पहले ही अपना एम पिन और टी पिन बना चुका हूं, तो मैं इसमें अपना एम पिन दे करके लॉगिन हो जाता हूं। लॉगिन होने के बाद में आपको PNB one का इंटरफेस कुछ इस तरह का नज़र आएगा और यहाँ पर एक ऑप्शन दिया है, मैं मार्क कर देता हूँ UPI का। तो आपको UPI वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में सबसे नीचे एक ऑप्शन दिया है UPI blocking का, तो आपको UPI blocking पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपका मोबाइल नंबर शो होगा और नीचे कंटिन्यू का बटन आपको शो होगा, तो आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में फिर आपसे प्री कंफर्मेशन पूछा जा रहा है, तो आपको फिर से यहाँ सबमिट पर क्लिक करना है। इसके बाद में अपना टी पिन देना है, तो मैं यहाँ पर अपना टी पिन दे देता हूँ। टी पिन देते ही यहाँ पर देखिए upi service आपकी जो है ब्लॉक हो जाएगी।
और यहाँ पर अब जो है आप किसी भी UPI ऐप से transaction नहीं कर सकते। अगर आपको upi service को फिर से unblock करना है तो उसके लिए आपको वही प्रोसेस फॉलो करना होगा। उसके लिए आपको फिर से UPI में जाना है। फिर से UPI में जाने के बाद में यहाँ पर ओके पर क्लिक करना है और फिर से यहाँ पर ऑप्शन दिया है UPI अनब्लॉकिंग का, तो आपको UPI unblock blocking पर क्लिक करना है। आपका मोबाइल नंबर दिखेगा, नीचे कंटिन्यू का बटन दिखेगा, आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। इसके बाद में आपको फिर से कंफर्मेशन देना है और नीचे सबमिट पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही यहाँ पर आपको फिर से अपना टी पिन देना है, तो मैं यहाँ पर टी पिन दे देता हूँ। टी पिन देते ही यहाँ पर देखिए फिर से हमारी upi service unblock हो गई है। तो इस तरह आप अपनी upi service को कभी भी block unblock कर सकते हो। हाँ, मेरा सजेशन यही है, अगर आपको ज़रूरत नहीं है तो आप ब्लॉक करके रखिए, जब आपको ज़रूरत पड़ती है UPI transaction की तो आप उसको unblock करके transaction कर लीजिए। इसके बाद में आप फिर से उसको ब्लॉक कर सकते हैं। उससे क्या होगा कि आपके साथ में कोई भी UPI के ज़रिए धोखाधड़ी नहीं हो सकती। वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके जाएं। फिर मिलता हूं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए गुड बाय।